सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल टेक्नोनेट विनोद को सामने बैल आइकन को जरूर दवाईए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप कछा दस पास हो चुके हैं तो आपको अपना करियर किस फिल्ड में बनाना चाहिए अगर आप टेक्निकल फिल्ड में जाना चाहते हैं तो इसमें सवाल ये उठता है कि आपको आइडियाई कर लेना चाहिए या फिर आपको पालिटेक्निक त्री एर का डिप्लूमा करना चाहिए तो इसी के बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा तो दोस्तों बने रहेगा हमारे साथ और हमारे इस वीडियो को पूरा लाश्ट तक देखिएगा मैं विनोत को स्वाहा और आप देख रहे हैं टेक्नोनेट विनोत तो चलिए शुरू करता है तो दोस्तों कच्छा दस का एक्जाम देने के बाद बच्चो या फिर आप लोगों के मन में ये आने लगता है कि अब आगे टेक्निकल फिल्ड में अगर मैं जाना चाहता हूं तो देखिए दोस्तों सबसे बैस्ट आप्षन अगर करियर और सेलरी को लेकर सबसे पहले हम सेलरी की बात कर लेता है अगर आप आप करते हैं और प्राइवेट सेक्टर में अगर आपको जॉब मिलती है तो स्टार्टिंग सेलरी आपकी दस जार ग्यारा जार बारा जार य लेकिन फ्यूचर में जैसे जैसे आप experience गेन करेंगे दूनों ही फिल्ड में आईटी आई और पर्ड टेक्निक आपने किया है तो ज्यादा chances रहते हैं अगर आपने पर्ड टेक्निक किया है आपकी growth बहुत fast होती है कि आपकी salary बहुत तीजी से बढ़ती है दोई तीन साल के experience लेकिन आईटी आई करने के बाद आपके कुछ limitation है दो या चार साथ तक आपकी अच्छी growth होगी उसके बाद आपकी growth हो नहीं बंद हो जाएगी limited हो जाएगा कि भई इससे ज़्यादा आपको salary नहीं मिल पाएगी औ और रही बात education की तो दोस्तो अब किसको ITI करना चाहिए किसको polytechnic करना चाहिए तो दोस्तो अगर आपके पास कोई financial problem नहीं है आप manage कर सकते हैं आपकी family वाले manage कर सकते हैं तो मैं आपको suggest करूंगा कि आप polytechnic में admission ले ले और दोस्तो तो कि polytechnic का benefit आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा future में उसके बाद आप polytechnic करने के बाद job भी कर सकते हैं साथ में या फिर अगर आप job नहीं करना चाहिए तो और आगे पढ़ना चाहते हैं तो आप b-tech क्या फिर b-tech कर सकते हैं फिर b-tech के बाद m-tech कर सकते हैं ये उन conditions में है अगर आपका family से financial support आपको proper मिल रहा है उस case में तो कोई दिक्कत नहीं आप polytechnic कीजिए b-tech कीजिए m-tech कीजिए कोई issue नहीं आने वाला है लेकिन अगर आपकी family effort नहीं कर पा रही है समय भी उनको ज़्यादा नहीं देना है कम समय में कुछ income का source vision rate होने लगे तो आपको ITI क कर लेना चाहिए क्योंकि ITI 2 साल का course है और fees भी आपकी diploma की अपिक्षा कम है उस case में क्या होगा कि आप ITI 2 साल में अपनी complete करने उसके बाद कहीं जॉब पा जाएंगे उसके बार वहां से salary आपको मिलने लगेगी आप अपने family को support कर पाएंगे और growth की बात है कि अगर आप यह ITI करके छोड़ देते हैं तो limited growth है लेकिन अगर उसी में आप manage करके diploma कर लेते हैं अगर आपने ITI किया है तो आपको lateral entry में diploma में admission मिल जाएगा आपको मातर अगर 3 साल का course है तो 2 साल का ही और course करेंगे आपको diploma की degree मिल जाएगी लेकिन आपको आपने जिस trade से ITI किया हो उसी trade से आपको diploma में admission लेना होगा तो उस case में क्या होगा अगर आपने diploma कर लिया तो फिर आपकी growth अच्छी होने लगेगी आपको salary भी अच्छी मिलेगी पोजिशन भी आपकी बढ़ जाएगी अगर आप टेकनिकल सपोर्ट में हैं हो सकता है आपको प्रमोशन मिलके उससे सुपर्वाइजर का पोस्ट मिल जाए या फोर्मेन का पोस्ट मिल जाए तो यह सब चीज़ें हैं लेकिन अब देखिए course की बात तो मैंने आपको बता आदी और रही बात की कि वहीं जिस course course तो बहुत अच्छे अच्छे हैं जिसमें जतना ज्यादा investment करें हैं उतना अच्छा आपको salary वगरा मिलेगा और रही बात अगर आप ITI करने के बाद या फिर पॉल टेकनिक करने के बाद government job में जाते हैं तो अगर ITI भी करते हैं तो आ आप मैं तो सजेस्ट करूंगा आप government job के लिए कुछ दिन त्यारी कर लें या जॉब अगर private sector में job कर रहा है तो जौब के साथ त्यारी भी करें क्योंकि उसमें growth आपकी काफी अच्छी होने government job में starting salary आपकी 30-35,000 मिल जाएगी वही चीज आपकी डिप्लोमा अगर कर लेते हैं विजली भाग में अगर चले जाते हैं तो आपको जही रेंग जही पद आपको मिल जाएगा उसके बाद अगर भी टेक होगरा कर लेता हैं तो आपका प्रमोशनों के यह वगर आप हो सक दोस्तों अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेर कीजिएगा अगर वो भी कन्फूज है आईटी आई करें कि डिप्लोमा करें या बीटेक करें तो यह वीडियो ज जरूर बताईएगा तो दोस्तों आजके लेक रहें धन्यवाद